वन बार प्रेशर करनेंस च्वंटी पर्सिन बाइव दाय इपॉर्सिंट बाइव तो वह कह रहे है एक मिक्सर है एक कंटेनर में देर आर तू गासे नाट इस हाईडरोजें आद ऑक्सजिद दू गैसे देखुडरोजें है आद एक ऑक्सजिद तो इनका प्रेशर कितना है वन बार टोटल प्रेशर टी टोटल एस वन बार अब वो गया रहे इसके अंदर वेट ऑफ हाइड तो है रोजन का वेट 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 वाले माइट तो अब अब कभी भी कुछ भी सॉल नहीं होता तो पहले हम क्या निकाल लेते लेट कर सकते हैं अगर परसंटीज है तो लेट टोटल मास कुछा लिए लिए हंड्रेट मास ऑफ एच्टू कितना हो गया 20 ग्राम्स मास ऑफोटू कितना हो गया 80 ग्राम्स प्र तो निकाल सकते हों ओफ्टू मोल ओफ टू विल टीवाइड वाइड वाइट वाइड वाइड वाय तू लाट थेन ओट वोटू कितना हैंगी वोड्य वाइट वाइड वायट ना हैगा थी तिटी टी दिवाइट बाइटी तुक्य और दिए वाटरी जुटी यहां प्राइगा तो पाइट बीट फाइट फीट थो फाहे लुकित मॉल्ट से कैन वी पाइट मॉल फ्राक्शन ओएगा 10 अब फ्रॉट फ्रॉट फॉट फिर लिग तो फॉट्वेज टिए तेंग अ तो 10 दिवाइब बाइ 12.5 विवस्ट पॉइंट पॉइंट इन दिवाइब वी बान मानिस पॉइंट इस पॉइंट फ्रेश्र ऑफ इड्रोजन निकालना है तो इसका डाल्टिंस लॉँसे अकॉर्दिंस लॉँसका इकॉर्म था जो हमने किया था पॉइंट इस इकॉल टू मोल फ्रैक्शन आफ टू इन्टू पी टोटल वन बार पेंट टू इंटो बार इस इकॉल टू पार जैएग एच तू गगालना था पॉइंट गी तो यह एक फॉर्मुला है जो मने डराइफ किया था मोल फ्रैक्शन और पाश्ल प्रेश्र के पर अव्यक्राओ ये टोर्टल फ्रैक्शंहें तो मौल फ्रैक्शंहें अव्य का निकाल एप फिर्वाइए तो मौल फ्रैक्शंन है इस्टोर वागी है तो डाखेएं पार अगया क्लीए झाल झाल